बोलो जै कारा बोल मेरे शिरी गुरु महराजी की जै ये ससन गुरु की महिमा और शिरी गुरु मूरत गुरु महराजी की जो पवित्र मूरत हम लेकर आते हैं दरबार से उसके महतों पर है हमें से बहुत से लोग कई बार अपने घर में अपने प्रभु को विराजमान करते हैं गुरु महराजी की मूरत को विराजमान करते हैं लेकिन ये अच्छे से नहीं जानते कि गुरु देव की ये जो मूरत है इस मुरत में प्रभु आप विराजमान होकर हमारे घर आए हैं शीर सद्गुर्दे भगवान जी ने पर फरमाया कि जो मुरत आप दरबार से लेकर आते हो उस मुरत में हम खुद विराजमान होकर आते हैं आपके घर आते हैं तो मूरत में हम अपने सद्गुरु देवजी के दर्शन करते हैं श्रीर गुरु महराजी ने इसका जो महत्व है एक बहुत ही प्यारी लीला के द्वारा हम सब के आगे रखा हम सब को समझाया हमारे करणा मही सरकार 1994 में श्री पंचम पाशाजी महराजी हरिद्वार में क्रिपा फर्माई उस समय वहाँ पर आश्रम नहीं था वहाँ पर छोटी सी कोई जगा लेकर रेंट पर कोई धरमशाला में प्रोग्राम रखा गया और बड़ा प्यारा आरेंजमेंट किया गया कि कौन सी जगा है तो उनने कहा कि ये हरी द्वार है गुर्माई जें फरमाया कि अभी तक ये हरी द्वार था ना अब हम यहाँ पर आ गए हैं अब ये गुरु द्वार हो गया है बोलो जैकारा बोल मेरे शीरी गुर्माहराज की जै तो प्रभु के कहकर बड़ा मुस्कुराए उसी समय में जगा भी शायद ले ली गई अगर मुझे कोई इसमें गलती हो तो मैं इसमें माफिश चाहता हूँ क्योंकि मुझे पूरी डेटा याद नहीं है लेकिन लीला ऐसे ही है तो प्रभु वहाँ पर गए उसके बाद जो है शी सद्गुर्दे भगवान गंगा जी का जो मंदिर बना हुए है वहाँ गंगा तट पर गए तो प्रभु वहाँ पर शीरिकार से उत्रे और अपने सुंदर चर्णों पर चलते हुए वहाँ पर गंगा के किनारे पर जो सीड़ियां बनी हुई है नीचे शनान करने के लिए सीड़ियां बनी हुई है तो शीरिगुरु माराजी वहाँ उपर ही खड़े हो गए और बड़ी देर से बड़े प्यार से मुस्कुरा कर मा गंगा के तट पर मानों मा गंगा को दर्शन देने के लिए प्रभु आए है तो अब मा गंगा देख रही है कि जिन चर्ण कमलों से मेरा संसार में आगमन हुआ है प्रभु के चर्ण आज वही साक्षायत भगवान न चूपाओं केते आव नारायन कलाधार जग मेह परवरेओ निराकार साकार जोत जग मंडल करेओ प्रभु इस जगत में संपूर्ण सुन्दरतम अवतार लेकर साक्षाद भगवान नारायन का अवतार जो है अवतार तो क्या कहा जाए सच ये है कि जो दूसरे अशलोक में अगर कहूँ तो और ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा जग पेखन तुम पेखन हारे वीदि हरी शंभू नचावन हारे ये संसार एक द्रिश है जिसको तुम देखने वाले हो भगवान के चैड़नों में विंति के जारी मेरे सद्कुरु जिस हस्ती हैं जो महा हस्ती हैं उनके लिए ये बिल्कुल उचित बैठता है जग पेखन तुम पेखन हारे इस संसार उपर द्रिश के तुम देखने वाल विदि हरी शंबु नचावन हारे ब्रह्मा विष्णु और मेश उनको भी वो भी आपकी उस सर्वोच सत्ता के आगे नमन करते हैं विदिहरी शंबू नचावन हारे, तेई न जाने अंत तुम्हारा, कहते ब्रह्मा विष्णु महेश जी भी भवान की सत्कुरु की महिमा नहीं जान सकते, उस परमेश्वर की महिमा नहीं जान सकते, कहते और कोई को जानन हारा, अगर वो नहीं जान सकते, तो और हमारे जैसे सबकी तो उकáद क्या है सतकुरु की महिमा महा इतनी महान महिमा है सतकुरु की बस नन करें अपने प्यारे को ऐसे करुना सिंदू जो गंगा मा के दट पर खड़े है मात गंगा जेसा कि मेरे प्रभु मेरे दर पर आए है मेरे पास आए हैं और मैं उनके चरण ना छूँ सकूँ वो देखते ही उनके दिदार हुए हैं और कहते हैं मात गंगा का जो पानी है ऐसे जोड जोड से हिलोरे ले रहा है एक तेज लहर जो है मात गंगा ने भेजी और मानो वो गुरुदेव के चरण कमलों को छूँने के लिए उपर बड़ी तेज थी वो तो चार-पांच सीड़ी उपर तक पानी चला आया हलाकि इतनी तेज लहरे होती नहीं हमापर तो बड़ा शांत था लेकिन प्रभू आठ-दस सीड़ीयां उपर खड़े थे तीन बार जब ऐसा किया और प्रभू के चरण का चरण तक नहीं पहुच पाये तो फिर मातमजन साथ में जो थे सेवक उन्होंने विंती करी की प्रभू कृपा किजिए मात गंगा आपके चरण कमलों को छूना चाहती है उनको दर्शन दीजिए प्रभू थोड़ा सा नीचे उतर चाहिए शिसत गुदे भगवान जी ने अपनी चरण पादुकाएं जो चरणों में पहनी हुई थी उन्हें उतारा और नीचे उतराएं चार-पांच सीड़ियां नीचे उतरे धिरे-धिरे करके मात गंगा ने अब की बार जो लहर भेजी तो बड़े प्यार से प्रभू के सुन्दर चरण कमलों को तक जो आकर और चुआ मा गंगा ने और बड़े प्यार से एकदम शान्त हो गए आसपास के लोग ये नजारा देख रहे थे कि मात गंगा का जो पानी है वो इतना शान्त था इनके आदे कैसे उच्छाले लेने लग रही हो क्या रहा है और फिर प्रभू ने जैसे ही अपने चरण कमल चुआए उसके पाद एकदम शान्त हो गया गंगा का जल्मानों पवित्र हो गया हो वानी में लिखा है गंगा यमना सुरस्वती गोदावरी उधम करे साधू की ताई गंगा यमना सुरस्वती गोदावरी उधम करे प्रियास करती है एफ़र्ट लगाती है ये गंगा यमना सुरस्वती गोदावरी जैसी जो महा नदिया है ये पवित्र नदिया हैं ये क्या प्रियास करती है कि हमें किसी महापुरुष के संतों के दर्शन हो जिनके चरण कमलों को छूकर हम अपने आपको पावन कर सकें कहते हैं किल्विक मैल भरे परे हमरे विच किल्विक मैल भरे किल्विक का मतलब होता है पाप कि हमारे भीतर जो लोग अपने पाप छोड़ जाते हैं किल्विक मैल भरे परे हमरे विच हमरी मैल साधू की धूर गवाई हमरी मैल साधू की धूर गवाई ऐसे जो महापुरुष हमारे पास आते हैं उनके चर्ण कमलों को छूकर हम पवित्र हो जाते हैं हम में दुनिया आकर पवित्र होती है और हम ऐसे महापुरुषों के चर्णों के साथ जुड़ कर पवित्र हो जाते हैं बोलो जैकारा, बोल मेरे शिरी गुरु महाराजी की जै मात गंगा ने प्रभु के सुन्दर चर्णों को छुआ और शान्त हो गे सभी मातमा जनों ने जैजैकार करी प्रभु को बहुत बहुत शुकराना किया जूर जूर से गंगा का जो तट है रिद्वार में वो प्रभु के जैकारा से गुँझ उठा प्रभु मुस्कुराए और चुप चाप ऊपर जाकर खड़े होगे मानो कुछ भी हुआ ही नहीं तो अब संत जनों ने जो साथ में महातमा जन गए हुए थे उन्होंने कहा कि गुरुदेव अब आपके पावन्चरण इस जल में पढ़ गए है अब अगर आप आग्या दें तो हम सब जो है इस जल में शनान कर लें गुरुदेव ने कहा ठीक है जरूर जाओ सभी संत जन जो साथ में होते थे सेवक जो है वोशनान के लिए चले गए अब गुरुदेव वहाँ पर अपनी सुन्दर सी चेर लगाकर वहाँ पर विराजमाने बैठे अब वहाँ पर ये सारा जो नजारा हुआ एक पंड़ी जी खड़े हुए देख रहे हैं अभी देख रहे थे कि अभी मात गंगा का जो पानी है वो कितना शान था फिर ये किनारे पर पहुँचे और फिर एकदम से उच्छाले लेने लगा फिर इन्होंने अपने चरण कमल वहाँ पर लगाए उसके बाद सब शान थो गया और उसके बाद इनके साथ जो संद जन आये थे वो सबशनान करने गए ये पड़ीचे दूर खड़े देख रहे हैं गुर्देव के आगे बड़े प्यार से निहार रहे हैं इनके सुन्दर मूरत को कि आज तक लोग इस जगाँ पर अपने आपको पवित्र करने के लिए आते हैं अपने आपको खुद को पवित्र करने के लिए आते हैं बड़े-बड़े साथूं को संतों को यहाँ पर आते देखा हैं वो सब आकर शनान करते हैं और अपने बाप दो कर जाते हैं ये कौन महापुरुष आये हैं जिन्होंने आकर के वेल चरण जो आये हैं और गंगा की चल को पावन कर दिया वो प्रभु के सुन्दर मुखड़े को निहार रहा है सुरज की उपर से धूप पड़ रही है गुर्देव का सुन्दर मुखड़ा चमक रहा है प्रभु के और देखता जा रहा है तो गुर्देव के और देख रहा है प्रभु ने भी उसकी तरफ देखा प्रभु ने उसको अपनी तरफ बुलाया और बड़े प्यार से इशारा किया उगया बड़े प्यार से तो उसने श्री गुर्व महिज ने पूछा कि कौन हो आप तो उन्होंने प्राहतना करी प्रभु मेरा नाब ये है फिर गुर्देव ने पूछा कि यहाँ पर कितने साल से हो क्या करते हो तो उन्हेंने का कि मैं साधू हूँ और मैं यहाँ पर पंद्रा साल से गंगा के किनारे मैं बैठकर यहाँ पर भजन करता हूँ परमात्मा को याद करता हूँ मानो उसकी तपस्या का फल देने के लिए भगवान आये हो क्योंकि उसने जो इतना तब करता है आज भगवान वो देख रहा है कि जैसे मानो सक्षाद भगवान नारायन जिनका मैं जाप करता रहाता हूँ ओम नमो भगवते वासु देवाए ओम नमो भगवते वासु देवाए आज मेरी सामने साक्षाद भगवान नारायन विराजमान प्रभु के सुंदर मुखडे को देखता है तो प्रभु के आगे उसने प्रभु ने फिर पूछा गुरुदेव ने पूछा कि पंदरा साल से हरिद्वार में रहते हो कभी हरी के दर्शन हुई हाँ चुड़के नेत्रों में आशु भराए विंति करता है गुरुदेव यह प्रभु पंदरा सालों से नहीं हुए थे लेकिन आज आपकी सुंदर मुखडे को देखकर इस प्यारी नुरानी छटा को देखकर मुझे यकीन हो चला है कि आज मैं अपनी आखों के आगे भगवान नारायन को देख रहा हूँ कहकर उसने तंडोत वंदरा कर दी गुरुदेव के आगे बोलो जैकारा बोल मेरे शिरी गुरु माहराज की जै पर हुने उसको बड़ा प्यार दिया बहुत प्रशाद दिया प्यार दिया और अकेले मजे की बात यह है कि अधिकतर समय में गुरुदेव के आसपास में संत जन होते हैं वो हम लोगों को मुका कहा मिलता है इतने प्यार से प्रभु के दिदार करने का लेकिन संत जन सारे के सारे शनान करने के लिए गयो हैं और पीछे से इनके भाग जगाने के लिए मेरे प्रभु कोने पर विराज मान है तो उस समय मानो उस गंगा का वो तट जो है वो पैकुंट धाम बन चुका था प्रभु ने खूब अपने प्रेमी को निहाल किया उसके मन की सारी तड़ा पूरी करी उसके बाद संत जन जो है शनान करके आ गए यह सारी लीला फिर उन्होंने देखी तो बड़ा मुस्कुराए सारे सभी ने गुरुदेव के जयकारे बोले पंडी जीवी ने भी वो जो खड़े थे वहाँ पर जो वो थे उन्होंने भी खूब जयकारे बोले उन्होंने कहा कि मैं धन्य धन्य हो गया आपके दीदार करके प्रभु के दीदार करके उसके बाद प्रभु वहाँ से थोड़ा आगे बड़े शनान कर लिया था पूजा की सामगरी वगरा मिलती है हम भी गए तो हमने भी देखा वो छोड़ी दुकाने से बनी हुई है तो उसमें उन्होंने देखा कि कई तरह के देवी देवताओं के मूर्तियां भी हैं वहाँ पर तो वो और साथ में जो है पूजा का समगरी रखी हुई है फूल वगरा और धूप पत्ती और और जब चीजें जो हैं माला वाला ये सब चीजें रखी हुई है शिर्सत्कुर्दे भगवान जी उन्होंने एक बड़ी मजे की चीज वहाँ पर क्या देखी कि जितनी भी वहाँ पर मूर्तें मतलब मंदिर टाइप जो बने हुई है जो दुकाने टाइप बनी हुई है वो उन सब में बाकी देवी देवताओं की मूर्तियां भी रखी है भगवान शिव की, गनेश जी की, हनुमान जी की मूर्ति और साथ में गुरुदेव की खुद की मूर्त भी रखी हुई है बड़े हरान हुए प्रभू ऐसे अपने हरान क्या हुए मतलब कुल मालिक हैं, परमेश्वर हैं, सब जानते हैं लेकिन बड़ा आश्यरे उन्होंने बहारी रूप से जताया प्रभू फरमाते हैं, ये साथी मूरत रखी हुई है पंजाबी में बोलते हैं कभी बड़े फ्यार से ये तो हमारी मूरत रखी हुई है तो अब उनको जताया नहीं प्रभू ने अपने आसपास में जो संत जन थे उनके और इशारा किया कि आपने कुछ बोलना नहीं है तो सब चुप चाप देख रहे हैं तो दुकाहंदार जो था, जिसने मूरत रखी हुई थी उससे गुर्देव ने जाकर पूछा कि तुने ये मूरत किसकी रखी हुई है ये किसकी मूरत है क्योंकि बागी सब तो पहचान में आ रहे हैं देवी देवता, शिव जी हैं, गनेश जी हैं माता जी की मूरत है सब की मूरत सब पहचान में आ रहे हैं ये मूरत किन की है उन्होंने कहा कि ये ना एक गुर्माराज की मूरत है ये गुरु महाराज की मूरत है अब उनी की मूरत जिनकी वो जो सामने खड़े हैं प्रभू उनी की मूरत रखी होई है प्रभू खुब मुस्कुर आ रहे हैं कहते फर्माया गुरुदेव ने कि हम ऐसा करोगे आप ये मूरत हमें दे दोगे उनने का नहीं नहीं मैं मूरत क्यों दे दूँगा आपको तो गुरुदेव ने कहा कि मूरत तो कहीं और से ले लिए उसमें क्या है उसमें क्या है उसमें क्या है नहीं नहीं मैं ये मूरत तो बिल्कुल भी दे सकता और कोई लेने तू ले लो ये तो मैं बिलकुल नहीं दे सकता गुर्देव ने पूछा कि इस मूरत में ऐसी क्या खास बात है तो गुर्देव ने कहा कि हम अधिकों 500 पर देते हाँ ये भी गुर्व महाराजी ने फरमाया कि हम 500 पर गुझे देते हैं और तू ये मूरत हमें दे दो, तो उसने खा कि मैं आप मुझे 500 रुपे दो या 5000 रुपे मूरत नहीं आप दे सकता, गुर्देव ने पूछा ऐसी क्या बात है इस मूरत में, उन्होंने कहा प्रभू आपको मैं क्या बताऊं, बाकी मूरतों के आगे लोग एक एक दो दो प्रभू बढ़ा मुझे लोग टेकते हैं, इस मूरत के आगे 10 रुपे से कम तो कोई मत्था है नहीं टेकता, इस मूरत के कारण तो मेरा गुजारा होता है, प्रभू बड़ा मुस्कुराए, बोलो जैकारा, बोल मेरे शिर गुरु महराज की जै, गुरु महराज बड़ा म खुब आशिर्वात दिया, अब वो व्यक्ति देख रहा है कि ये मूरत और ये सामने जो खड़े हैं, वो पैचानने कि जिसके उपर गुरु महराज ने परदा डाल दियो, वो कैसे पैचान सकता है, कहते सो जाने जिस देहो जणाई, जानत तुमें तुमें हो जाई, वो प्रभु को साकार देख रहा है, लेकिन उसकी समझ में नहीं यादा कि कौन है, चलो फिर भी, हम सबी उसे महाभागशाली गिनते हैं, कि फिर भी प्रभु के सुंदर देदार उसे हुए, खिर गुर्माई ने वहापर ये सारी लीला रचाई, और उसके बाद मेरी कहने का म उस जगा पर लोग रखते हैं, जब इनकी पावन मूरत रखने से उस व्यक्ति का जो उनको जानता नहीं है, जो उनको जानता नहीं है, जो उनकी कोई पूझा नहीं करता, उनको किसी भी ढंग से मतलब उनको समझ भी नहीं है, उसके भी घर का गुजारा केवल गुर्मारा जिस जगापर मेरे गुरुदेवर चरण चुषाते हैं उस जगह से भूत प्रेत यानि सारी नकारात्मक शक्तियां वहां से भाग जाती हैं फिर कहते हैं लच्षमी डेरे लाए मेहरा हो गई हैं सत्गुरु मेरे आए मेहरा हो गई हैं इसका मतलब ये लच्षमी डेरे लाए मनें वहाँ पर सुख संपता की जो देवी हैं महालक्ष लक्ष्मी तो मात लक्ष्मी वहाँ पर अपना डेरा जमा लेती हैं जिस जगा पर सद्गुरु का आगमन होता है। लक्ष्मी यह माने की हां पर सक्षाद प्रब्रम प्रमात्मा विराज मान है। गुरू माहराज विराज मान है। और खुप प्यार से उनकी प्यारी मूरत के दर्शन दिदार करें। उनकी सेवा करें। और अपने पांचो नेमों का पारण करते हुए अपने जीवन को सफल बुलो जैकारा बोल मेरे शिरी गुरु महाराज की जै